आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है limit x tends to pi बटा दो साइन x की घात टेन एक्स का मान है। तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो यहाँ पर सीमा दे रखी है x टेंस टू पाई बटा दो, मतलब x का मान पाई बटा दो की ओर अग्रसर है। तो इस फलन में अगर मैं x बराबर पाई बटा दो रखता हूँ तो साइन पाई बटा दो का मान हो जाएगा एक और उसकी घात टेन पाई बटा दो का मान हो जाएगा अनंत। तो ये आ जाएगा एक की घात अनंत का रूप। ये हमारे पास एक की घात अनंत का रूप आ जाएगा। और जब एक की घात अनंत का रूप आता है तो इसका जो सूत्र होता है, जैसे मैं दे रखा हो limit x tends to a f of x की घात जी ऑफ़ एक्स और x टेंस टू ए रखने पर ये एक की घात अनंत का रूप बन रहा है, तो इसकी सीमा का मान होता है e की घात limit x tends to a f of x minus one और गुणा में आ जाएगा जी ऑफ़ एक्स। तो यहाँ पर x टेंस टू क्या है, पाई बटा दो, ए का मान पाई बटा दो है और ये सीमा एक की घात अनंत का रूप बन रहा है, तो इसका जो हल आ जाएगा वो हो जाएगा e की घात limit x tends to a की जगह आ जाएगा पाई बटा दो, एफ ऑफ़ एक्स कितना हो जाएगा साइन एक्स माइनस वन और गुणा में आ जाएगा जी ऑफ़ एक्स हो जाएगा टेन एक्स। अब टेन एक्स को नीचे ले, ले जाऊंगा तो टेन एक्स हमारे पास क्या होता है एक बटा कॉट एक्स, तो ये आ जाएगा ई की घात limit x tends to pi बटा दो साइन एक्स माइनस वन और बटे में आ जाएगा कॉट एक्स। अब अगर मैं सीमा लगाऊंगा इसमें तो हमारे पास क्या आ जाएगा sine x x tends to pi बटा दो रखने पर साइन पाई बटा दो एक माइनस एक जीरो बटा नीचे कॉट पाई बटा दो का मान भी कितना होता है जीरो होता है, तो ये हमारे पास जीरो बटा जीरो फॉर्म बनेगी। और जब जीरो बटा जीरो फॉर्म बनती है तो इसको सरल करने के लिए हम एल हॉपिटल रूल उपयोग में लाते हैं। तो एल हॉपिटल रूल हमारे पास क्या होता है, ऊपर वाले फलन का ऊपर अवकलन और नीचे वाले फलन का नीचे अवकलन, तो यह आ जाएगा ई की घात limit x tends to pi बटा दो, ऊपर वाले फलन का ऊपर अवकलन करूंगा तो साइन एक्स का अवकलन हो जाएगा कॉस एक्स माइनस वन का अवकलन हो जाएगा जीरो बटा कॉट एक्स का अवकलन हो जाएगा माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब मैं अगर x टेंस टू पाई बटा दो अप्लाई करता हूं तो कॉस पाई बटा दो का मान हो जाएगा जीरो, तो ई की घात में आ जाएगा जीरो बटा कॉसेक स्क्वायर पाई बटा दो, तो कॉसेक पाई बटा दो का मान होता है एक, तो ये आ जाएगा एक का स्क्वायर, तो जीरो बटा माइनस का एक और जीरो बटा माइनस एक कितना हो जाएगा जीरो, तो ये आ जाएगा ई की घात जीरो और ई की घात जीरो का मान होता है एक, तो दिए हुए सवाल की सीमा हो जाएगी एक। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।